प्रणाम सभी लोगों को। मैं वैद्य अरविंद पाठक आप सभी लोग का स्वागत करता हूँ। सभी लोग भारत के सर्वश्रेष्ठ चिकित्सक हैं, सभी को मैं प्रणाम करके आज का जो सेशन है वो हम शुरू करेंगे। आप लोगों को जो भी डाउट्स वगैरह आते हैं वह जरूर यहाँ पर बताया करिए, क्योंकि आप सबके सब भारत के सर्वश्रेष्ठ चिकित्सक लोग हैं। अभी हम लोग आज जो बात करेंगे, आप लोग को मैं शायद दिखाई दे रहा हूँ, आप लोग को मैं प्रणाम करता हूँ। और आज हम लोग जो मूत्राश्मरी होता है, KIDNEY STONE होता है, उससे बात करेंगे। हमारे पास बहुत सारे पेशेंट्स ऐसे आते हैं जिनको किडनीज में या यूरेटर में या यूरिनरी ब्लैडर के पास स्टोन हो जाता है, तो उसको आयुर्वेद में किस तरह से चिकित्सा किया गया है, उसको हम लोग मूत्राश्मरी बोलते हैं। अगर गॉल ब्लैडर में होता है तो उसको हम लोग पित्ताश्मरी बोलते हैं। तो आज हम लोग मूत्राश्मरी पे बात करेंगे। आप सभी लोगों का मैं स्वागत करता हूँ। और मूत्राश्मरी के जो चार प्रकार बताए, वातज, पित्तज, कफज और शुक्रज, इस पे हम लोग बात करेंगे। और उसका हेतु क्या रहता है और उसका टाइप्स क्या रहता है, और जो टाइप्स रहते हैं वातज, पित्तज, कफज, तो वो किस तरह के लक्षण दिखाते हैं। उसके बाद में हम लोग हेतु देखे, लक्षण देखे, फिर औषधि पे बात करेंगे और अलग-अलग तरीके से हम किस तरह से चिकित्सा करें कि हमारा पेशेंट ठीक हो जाए। एलोपैथी भी चिकित्सा शास्त्र है तो वह भी चिकित्सा करता है, लेकिन जो आयुर्वेद करता है वो जड़ से निकालता है, क्योंकि हम संप्राप्ति भंग करते हैं। एलोपैथी में सर्जरी वगैरह जो किया जाता है तो उससे बार-बार हो जाता है, लेकिन आयुर्वेद जो है कि वेगों का धारण नहीं करना है, पानी कितना पीना है। एलोपैथी साइंस बोलता है कि पानी इतना पीजिए, इतना पीजिए कि पीते ही रहिए, और लेकिन वो अग्निमंद करता है। आयुर्वेद के हिसाब से KIDNEY STONE या मूत्राश्मरी किस तरह से होता है, यह हम आज बात करेंगे। और आप लोग भी अपने अपने मत जरूर बताइएगा। अभी मैं आप लोग को स्क्रीन पे दिखाता हूँ तो आप लोग को ज्यादा अच्छे से समझ आएगा। कोई भी चीज हम स्क्रीन पे दिखाते हैं तो किसी को भी ज्यादा अच्छे से कोई भी बीमारी समझ आता है और बताना इजी भी हो जाता है, समझाना इजी होता है कि हम क्या कहना चाह रहे हैं। तो मैं, मैं यहाँ पे अनम्यूट करने का भी ऑप्शन देता हूँ। जो भी अपनी बात रखना चाहते हैं KIDNEY STONE से रिलेटेड, वह जरूर मुझे रोकिए और अपनी बात जरूर बताइए। आज हम KIDNEY STONE पे बात करेंगे। तो ऐसा बताया गया है कि तुल्य मरणा तुल्यता अश्मना चांति तस्मात् अश्मरीन विदुः, मतलब मूत्राश्मरी जो रहती है एक तरह से पत्थरवत रहता है। अश्मना यान्ति एक तरह का स्टोन रहता है जो छोटे आकार का पत्थर या कंकड़ जैसा रहता है, इसलिए इसका नाम अश्मरी बोला है। अश्म मतलब पत्थर, तो अश्मरी मतलब पत्थर जैसा कोई आकार बन जाता है जो अनवांटेड चीज है।
तो ये कहाँ पर भी हो सकता है, जैसे किडनीज में हो सकता है, यूरेटर जो गविनिया है वहां पर हो सकता है, यूरिनरी ब्लैडर में हो सकता है, और या फिर इसी तरह का स्टोन जो है वो पित्ताश्मरी गॉल ब्लैडर में भी हो सकता है। लेकिन हम लोग आज मूत्राश्मरी पे बात करेंगे। इसके टाइप्स अगर हम लोग देखेंगे तो क्या बताया है, वात पित्त कफ स्त्रीभिः चतुर्था शुक्रजा अपरा प्रायः श्लेष्माश्रया सर्वा अश्मर्य स्युः यमोपमाः। मतलब यह चार टाइप का बताया गया है। तो वातज, पित्तज, कफज और शुक्राज, शुक्रज जो शुक्राश्मरी रहती है, इसमें ज्यादातर कफ कारण के रूप में रहता है और इसको अगर हमने चिकित्सा नहीं किया गया तो यमोपमा मतलब यम के समान यमदूत हमारे प्राण ले लेते हैं। तो इस तरह से ये यम के तुल्य रहती है और यह मारक होती है, मृत्यु तक लेके जाती है। कहीं पर भी अति प्रवृत्ति संगो वा शरणम ग्रंथियोपि वा विमार्गणम चाति चेती स्रोतसम दुष्टि लक्षणम। तो जहां पर भी संग हो जाता है, ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है, वहां पर कहीं ना कहीं स्रोतो दुष्टि होती है और यह मृत्यु तक लेके जाती है। क्योंकि आयुर्वेद का बेसिक सिद्धांत है दोष धातु मला मूलम ही शरीरम, दोष धातु मला मूलम ही शरीरम। तो दोष धातु और मल, मल अगर नहीं निकल पा रहा है, जैसे मूत्र वेग अगर नहीं निकल पा रहा है, तो ये महामर्म है वृक्क, तो वहां पर बस्ती क्षेत्र पूरा, तो इस पे आघात हो गया, मर्माघात हो गया और मृत्यु तक लेके जाता है, सद्य प्राणहर मर्म। तो वो अश्मरी भी एक हेतु हो सकता है जिससे तुरंत ही मृत्यु हो सकती है। वो ऑब्स्ट्रक्शन इतना ज्यादा होता है, महामर्म पे आघात हुआ और मृत्यु तुरंत हो सकती है। अब इसका हेतु क्या बताया है, तो हमारे शरीर को स्वस्थ रखने के लिए आयुर्वेद शास्त्र में हर शरीर को स्वस्थ से स्वास्थ्य रक्षणम च आतुर से विकार प्रशमनम, जब हम ऐसा बात करते हैं, स्वस्थ व्यक्ति के लिए शोधन उपचार करना बहुत जरूरी बताया गया है। जैसे कि हम लोग गाड़ी को सर्विसिंग और ओवर ऑयलिंग करते हैं, वैसे हम घर की साफ सफाई करते हैं, वैसे शरीर के भी साफ सफाई होना बहुत जरूरी है। तो जो संशोधन की जरूरत है, दोष ज्यादा बढ़ गए हैं, वो शरीर को शुद्ध नहीं कर रहा है। अब शोधन करने के लिए हमें विरेचन देना है, वमन देना है, नस्य बस्ती रक्तमोक्षण, ऐसे बहुत सारी विधियां हैं, काढ़े का बस्ती देना है, तेल का बस्ती देना है, वो शोधन नहीं हो रहा है। और नित्य अपथ्य सेवन किया जा रहा है, जैसे कि चाय पराठा खाया जा रहा है, दही का सेवन ज्यादा किया जा रहा है, मिक्स फ्रूट सैलेड खाया जा रहा है, उल्टा पुल्टा चीजें खाई जा रही हैं, तो उसके वजह से अश्मरी हो जाता है। इसमें सभी तरह के अश्मरी में ज्यादातर कफ दोष की, क्योंकि कफ दोष जो शरीर में है वह संघात करता है, जोड़ने का काम करता है। यहाँ पे विकृत चीज जो, जो है, जो मल स्वरूप विकृत स्वरूप है, उसको जोड़ देता है। और वो संचिति कहाँ होती है, तो वह किडनी में या फिर यूरेटर में, मतलब हमारा यूरिनरी सिस्टम में कहीं ना कहीं अवरोध होती है, वहां पे संचय होने लगता है और फिर वो अवरोधात्मक संप्राप्ति तक लेके जाती है। तो यहाँ पे कफ दृष्टि अवश्य ही समझना चाहिए। अगर छोटे बच्चों में देखें तो उसमें तो कफ कर आहार विहार होता ही है, लेकिन जो छोटे बच्चे रहते हैं उनका क्योंकि छोटे बच्चे दिन में भी सोते हैं, समशन अध्यशन, स्निग्ध चीजें, आइसक्रीम खाते हैं, फिर स्निग्ध गुरु मधुर ऐसी चीजें जो बहुत खाते हैं, लेकिन उनको अश्मरी जो होती है वह क्योंकि वो खेलते कूदते हैं बच्चे, उनको इतना जल्दी नहीं होती, लेकिन जिनको हो जाती है तो ऐसा बताया गया है कि हारित संहिता में जो अग्निवेश के जो क्लासमेट थे, जब पुनर्वसु आत्रेय जी ज्ञान दे रहे थे तो अपने छह शिष्यों में अपना आयुर्वेद सिखाया, तो उसमें चक्रपाणि जी सबसे इंटेलिजेंट थे, लेकिन और भी जो उनके क्लासमेट थे जैसे कि हारित थे, जतुकर्ण थे, पाराशर थे, शारपाणि थे और भेल थे। तो जो हारित जी ने अपना ग्रंथ लिखा है, उन्होंने बोला है कि जो बच्चों को अश्मरी होती है वो ज्यादातर माता और पिता इनके बीज दोष से उत्पन्न होती होने के वजह से अश्मरी होती है। अब इसकी संप्राप्ति क्या बताइए, चरक चिकित्सा स्थान 28 में जहाँ पे त्रिमर्मीय बताया है, उसमें बताया कि विशेष बस्तिगतम स शुक्रम मूत्रम स च स पित्तम पवनः कफम वा यदा तदश्मर्युपजायते तु क्रमेण पित्वेष्विव रोचनो रोचना गोहो। इसका मतलब यह है कि बस, बस्ती में अपना पूरा यूरिनरी सिस्टम में कहीं ना कहीं वायु जो है वो प्रकोपित हुई है। अब वो हेतु मैं बाद में बताता हूँ। वहां पे ऐसा बताया है कि वहां पे शुक्र का अवरोध करती है, शुक्र को सुखाती है, कहीं ना कहीं मूत्र जो है उसको सुखाती है वायु, है ना। फिर उसी तरह से पित्त को दूषित करती है, कफ को दूषित करती है और उसमें शुष्कता लाती है, ड्राई करती है, और धीरे धीरे जो शुक्र है या मूत्र है या पित्त है या कफ है इसको सुखाती है। जिस तरह से गाय का जो पित्ताशय होता है, जो काऊ गाय होती है उसका जो गॉल ब्लैडर होता है वहां पे पित्त जब जमा होने लगता है तो उसको उससे गोरोचन उत्पन्न होता है। उसी प्रकार अगर वायु ने मूत्र को सुखाया, मूत्र कहीं रोका है किसी ने, मूत्र वेग का अवरोध किया और वायु का प्रकोप हो रहा है, तो वो मूत्र को सुखाएगा, पित्त को सुखाएगा, कफ को सुखाएगा या शुक्र को, अलग अलग जो जो दोष रहेंगे उससे सुखाएगा और उस तरह के अश्मरी को उत्पन्न करता है। अगर कफ को सुखाएगा, कफ दोष को, तो कफाश्मरी होगा, या पित्त को सुखाएगा तो पित्ताश्मरी होगा, या फिर पित्तज मूत्राश्मरी, ऐसे हो सकता है। तो ये सारे अश्मरी तो ज्यादातर त्रिदोष जन्य ही होती हैं, लेकिन दोषोल बढ़ता मतलब जो दोष ज्यादा प्रोमिनेंट रहते हैं उसके हिसाब से ये वातज टाइप होता है, पित्तज टाइप होता है, कफज टाइप होता है। मूत्र की तरलता जो है, स्पेसिफिक ग्रेविटी जो होती है वो कम हो जाती है और घनता बढ़ती है, मतलब जो लिक्विफिकेशन है मूत्र में लिक्विडिटी वह कम होके सॉलिडिफिकेशन हो रहा है। सॉलिड क्यों हो रहा है? क्योंकि उसमें वायु उसको सुखा रही है। जैसे हमने कपड़े, गीले कपड़े डाल दिए तो वायु से अपने आप वो सूख जाता है।
उसी तरह से अगर मूत्र की तरलता कम हो रही है तो वहाँ कहीं ना कहीं वायु का प्रकोप है, वायु अपने रुक्ष गुण से मूत्र को सुखा रहा है और अश्मरी उत्पन्न कर रहा है। तो इसका मेन कारण क्या बताया है कि मूत्र वेग का धारण करना, मतलब यूरिन आया है लेकिन उसको रोक के रखा है, या बस्ती में मूत्र अधिक काल तक संचित हुआ है, रेसिडुअल यूरिन है बहुत देर तक रहा है, या यूरिन वो किसी भी इंसान यूरिन करना ही नहीं चाह रहा है, ऐसे उसकी गंदी आदत है कि रोक के रखना है, तो ये अश्मरी उत्पन्न हो जाती है सभी अश्मरी में। और ये एलोपैथी साइंस कभी नहीं बोलेगा कि मूत्र वेग का अवरोध करने से KIDNEY STONE होता है, वो ये बोलेंगे पानी कम पी रहे हो तो पानी पियो, पाँच से दस लीटर तक दिन भर पानी पियो, लेकिन वो ये साइंस कभी नहीं बोलेगा कि मूत्र वेग का रोकने से वायु का प्रकोप होगा, वायु का प्रकोप होगा तो उसको सुखाएगा, ये उनके साइंस में नहीं है। मैं उनके साइंस को गलत नहीं बोल रहा हूँ, ये आयुर्वेद का दृष्टिकोण और ये ज्यादा सही है, क्योंकि अगर हम पानी बहुत ज्यादा पीते हैं तो पानी पे भी अग्नि का संस्कार होना बहुत जरूरी है, तभी वो पचता है, ऐसे ही वो पचेगा नहीं। और अगर जल तत्व हम बहुत ज्यादा शरीर में बढ़ा रहे हैं तो उसमें अग्नि की क्रिया, तेज महाभूत की क्रिया होगी, तभी वो डाइजेस्ट होगा, तभी एब्जॉर्ब होगा, नहीं तो वो क्या करेगा, अग्निमंद करेगा और आम उत्पत्ति करेगा। तो अग्नि का भी कॉन्सेप्ट नहीं है, आम का भी कॉन्सेप्ट नहीं है, वेगों का अवरोध का भी कॉन्सेप्ट नहीं है, और मूत्र संचित हो रहा है उसका भी इस दृष्टिकोण से नहीं है। वो बोलेंगे पूरा हाइड्रोनेफ्रोसिस हो गया है, यूरिनरी ब्लैडर भर गया है, वो ये सब मानते हैं, प्रेशर वगैरह सब मानते हैं, लेकिन उसकी वजह से KIDNEY STONE होता है ऐसा एलोपैथी साइंस में नहीं है। तो ये जो अश्मरी घन हो जाती है, तो इस पे एक सुश्रुताचार्य जी के सुश्रुत संहिता जब लिखा गया तो उनके जो गुरुजी हैं, सुश्रुत संहिता में गुरुजी कौन है, धन्वंतरी भगवान है, उन्होंने सुश्रुत आदि प्रभुत्व शिष्यों को सारा चीज बताया है। तो उसमें बताया गया है कि सुश्रुत संहिता में दो उदाहरण दिए गए हैं कि यूरिन संचित होने से कैसे अश्मरी होती है। तो उन्होंने बताया कि कोई मटका है, है ना, कुंभ है, जिसको हम कुम्हार बनाते हैं, कुंभ है मतलब मटका है, नया मिट्टी का मटका, उसमें साफ पानी भर दिया है, फिर उसकी उसमें फिर क्या होता है कि पानी भर दिया, फिर निकाल दिया पानी, फिर भर दिया, साफ पानी भर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो पानी के तलहटी में जो मतलब उसका बेस है वहाँ पे मिट्टी इकट्ठा होती है, होती है ना, जब पानी अगर रुका हुआ है, पानी बह नहीं रहा है और वहाँ मिट्टी में, तो जो प-, पानी में पृथ्वी तत्व है, पार्थिव तत्व है, वो कहीं ना कहीं सेटल होते हैं। उसी तरह से मूत्र में भी जो पार्थिव त-, पार्थिव तत्व हैं वो कहीं ना कहीं संचित होने की वजह से इकट्ठा होते हैं, इस तरह से अश्मरी होती है। इसी का दूसरा एक एग्जाम्पल दिया है कि आसमान में बादल से बारिश होती है, तो वो क्या करती है कि जब बारिश होती है तो ओले कैसे पड़ते हैं, तो वो वायु और विद्युत लता मतलब इलेक्ट्रिसिटी की तरंगे जो रहती हैं उनके वजह से उसमें कुछ तो प्रोसेस होता है कि पानी जो है वो आइस में कन्वर्ट हो जाता है। वहाँ पे वायु और इलेक्ट्रिक एनर्जी उसका संयोग होता है और वो घनीभूत होके ओले बरसते हैं। वैसे ही जब मूत्र जो है वह कहीं ना कहीं जब संचित होगा और वेगों का अवरोध होगा, वायु प्रकोपित होके वह सॉलिड हो जाता है। तो इस तरह से दोषज अश्मरी बताया है। शुक्रज अश्मरी जो है वह अलग टाइप की अश्मरी होती है। उसके लिए ऐसा बताया गया है कि वेगों को धारण नहीं करना है। जब कोई इंसान को शुक्र का वेग आया है, उसने बहुत ज्यादा उत्तेजना हो गई, उसको एक्साइटमेंट हो गया है और उसने शुक्र निकलते हुए वेग को रोक दिया। यहाँ पे काम वेग को नहीं बोला है, काम वेग तो रोकना है। एक होता है धारणीय वेग, एक होता है अधारणीय वेग। जो मन पे, मन में आ रही है, जो भी विचार आ रहे हैं, सेक्सुअल डिजायर की इच्छा हो रही है, तो मानसिक रूप से उसको कंट्रोल करना जरूरी है, नहीं तो व्याधि होता है, नहीं तो समाज में दुराचार बढ़ता है, जैसे कि गैंग रेप वगैरह कर लेते हैं लोग या फिर गलत चीजें करते हैं। तो वो तो मानसिक वेग को रोकने के लिए बोला है, वो धारणीय वेग है। लेकिन अगर शरीर में शुक्र निकल रहा है, जिस तरह से केले का छिलका होता है और केले के छिलके में पैर रखा तो इंसान तुरंत फिसल के गिर जाता है, ऐसे ही शुक्र निकल रहा है लेकिन वो आया है सेमिनल वेसिकल में और उसको रोक दिया उस टाइम पे, तो वो जो संचित हुआ जो शुक्र है, अगर आपने, आप में इतनी मेंटल पावर है कि आपने रोक दिया, केले से फिसलते हुए आपने उसको बचा लिया अपने आप को, उसी तरह से वेग को रोक दिया, वो शुक्र जो निकल गया है, च्युत हो चुका है, बाहर नहीं निकला है लेकिन वो अंदर सेमिनल वेसिकल में है, वो यूरेथ्रा से निकलना चाहता है लेकिन वहीं पे अटक गया, तो वह वायु की वजह से, क्योंकि अपान वायु पीछे से प्रेशर डाल रही है, अपान वायु जो है वो क्या करेगी, उसको सुखा देगी और उससे शुक्राश्मरी नाम का एक बीमारी होता है जो शुक्र से बना हुआ अश्मरी होता है। ठीक है, तो उसमें वेदना वगैरह बहुत ज्यादा होती है। ऐसा कहा गया है कि जो हमारे स्वामी विवेकानंद थे वो ब्रह्मचारी थे लेकिन वो एक इंसान भी थे। तो ऐसा रिसर्च हुआ है कि स्वामी विवेकानंद को ऐसे शुक्र वेग आया और उन्होंने रोक दिया क्योंकि वो ब्रह्मचारी थे, तो उनको शुक्राश्मरी हो गया था। इसकी चिकित्सा जो है वो ये बताया गया है कि आप शुक्र वेग को जोर से लाइए, मन में वैसे ख्याल लाइए और शुक्र को निकाल दीजिए, वो चिकित्सा बताइए। और उसमें वृक्ष दवाइयां, मुर्गे का मांस, नॉनवेज और जो भी शुक्र बढ़ाने वाली दवाइयां हैं, जो शुक्र का स्खलन करे वो दवाइयां देने से वो निकल जाता है, नहीं तो वो बहुत ज्यादा पेनफुल होता है। जिस तरह से KIDNEY STONE होता है पेनफुल, वैसे ही शुक्राश्मरी का पेन भी बहुत ज्यादा डिफिकल्ट होता है और बहुत ज्यादा तकलीफ देता है। जो चिकित्सा बताइए वो करना ही पड़ता है। अब अश्मरी होने वाली है तो जैसे कि बारिश होने वाली है तो बादल छा जाते हैं, तो हमें पता चलता है अनुमान प्रमाण से कि अब बारिश होगी। उसी तरह से कुछ पूर्व रूप के लक्षण आते हैं। पहले कोई भी व्याधि होती है तो षट क्रियाकाल के हिसाब से संचय होता है, प्रकोप होता है, प्रसर होता है। ठीक है, तो जो प्रकोप होके संचित हुआ है, प्रकोप हुआ है, प्रसर हुआ है, प्रसरावस्था में पूर्व रूप की अवस्था होती है। तो KIDNEY STONE होने के पहले क्या होता है, आध्मान होता है, पेट फूलने लगता है बहुत ज्यादा, बस्ती प्रदेश और आसपास के प्रदेश में तीव्र वेदनाएं होने लगती है।
मूत्र में बकरी का मूत्र की तरह स्मेल आता है, बहुत दुर्गंध आती है, मूत्र कृच्छता होती है, यूरिन अच्छे से जल्दी से नहीं निकल पाता, और रुचि होती है और बुखार आता है। ये अश्मरी के पूर्व रूप के लक्षण होते हैं। इसी तरह से सामान्य लक्षण क्या है, तो अश्मरी के सामान्य लक्षण क्या है कि नाभि के एरिया में, अम्बिलिकल एरिया में बहुत पेन होता है, जो सेवनी होती है वहां पे वे, वेदना होती है, वृषण में, टेस्टिकल्स में बहुत पेन होने लगता है, गुदा के मध्य भाग में बहुत ज्यादा वेदना होती है। ये स्त्रियों में भी होता है, स्त्रियों में जो लोअर एब्डोमेन का भाग है वहां पे वे, वेदना होगी, उसमें वृषण नहीं होते स्त्रियों में, तो ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि वृषण मैंने बोला वो मेल के लिए, उतना कॉमन सेंस हर डॉक्टर को होता है। गुदा के मध्य भाग में वेदना होने लगती है। बस्ती का जो शिर है, जो ओपनिंग है, जो यूरिनरी ब्लैडर का ओपनिंग है जहां से यूरेथ्रा स्टार्ट हो रहा है, वहां पे बहुत ज्यादा वेदना होने लगती है। कभी कभी अश्मरी की वजह से मूत्र मार्ग अवरुद्ध होने से मूत्र की धारा, दो तीन धारा निकलने लगती है, यूरिन पास करते हैं तो तीन धाराएं निकल रही हैं, ऐसा होता है। और कभी कभी वहां पे शत हो जाता है, क्योंकि स्टोन जो रहता है वो बहुत ज्यादा, अभी आप लोग को देखिए कैसा स्क्रीन पे दिख रहा है, वो पॉइंटेड होते हैं बहुत ज्यादा, तो वो क्या करता है अंदर जो म्यूकोजल मेम्ब्रेन है उसको इंजर्ड करता है, तो उससे यूरिन करते समय ब्लड आता है। और इसमें कभी भी अश्मरी का अवरोध हुआ है, अश्मरी की वजह से अवरोध हुआ है, तो वेगान न धारियत न उदीरियत, वेगों को धारण भी नहीं करना है, जबरदस्ती नहीं निकालना है। जो यूरिन को जबरदस्ती करते हैं उनको पेन भी बहुत ज्यादा होता है, वो पूरा पकड़ के बैठते हैं, इतना चिल्लाते हैं, और उसके साथ में उनको इंजुरी भी होती है, ब्लड भी आ सकता है। तो इस तरह से ये KIDNEY STONE का ये चीज बताया। अभी दोषों से, दोषों के हिसाब से अंशांश कल्पना से मैं आगे बताऊंगा। अभी मैं पहले चाहता हूं कि आप लोग कुछ बताइए। जब भी KIDNEY STONE होता है तो जैसे कि स्क्रीन में दिख रहा है आप लोग को, कोई भी मार्ग रुक गया, ये भाव पदार्थ है, मूत्र के रूप में निकलना चाहते हैं, मूत्र से क्लेद वाहनम, अगर शरीर में क्लेद विकृत रूप से जो निकलना चाहता है, जो गंदगी है वो नहीं निकल पा रही है, जैसे कि ड्रेनेज लाइन ब्लॉक हो गया तो सारा पानी रोड पे आ जाता है, है ना, अगर ड्रेन या फिर बारिश थोड़ी भी होगी तो पूरा बाढ़ आ जाता है। इस तरह से यूरिन अगर नहीं निकल पा रहा है अच्छे से तो स्टमक पेन होगा, बैकएक होगा, यहाँ पे अपान वायु की दृष्टि है तो स्टमक पेन हो रहा है, मतलब अपान वायु समान वायु की दृष्टि हो रही है, बैकएक हो रहा है। फिर वो अपान वायु ऊपर की तरफ जाएगा, उदान को प्रेशर देगा, उदान और प्राण ये सबको इम्बैलेंस करे तो वॉमिटिंग होने लगता है। फिर यही और ऊपर जाएगा, प्राण वायु को दूषित करेगा, मस्तिष्क में जाएगा तो डिजीनेस आता है, क्योंकि इतना जोर से वायु का प्रेशर ऊपर आ रहा है, क्योंकि नीचे वो पास नहीं हो पा रहा है, वो मूत्र को नहीं निकल पा रहा है, इसलिए डिजीनेस आता है। फिर इससे आम बहुत ज्यादा बनेगा, जो क्लेद निकलना चाहिए वो नहीं निकल पा रहा है, अग्निमंद हो जाएगा, और उससे स्वेदवत स्रोतस और अम्बुवत स्रोतस जो है आम के वजह से, आम क्या है अनवांटेड इनडाइजेस्टेड फुल पार्टिकल है, अग्नि को भी उपहत कर रहा है, तो ये आम उत्पन्न होके फीवर आएगा, ज्वर आएगा, और अगर ज्यादा जोर लगाए तो ब्लड इन यूरिन, ऐसे सिम्टम्स लेके हमारे पास पेशेंट आते हैं। अब आप लोग कुछ बताइए, आप लोग ने KIDNEY STONE के पेशेंट कैसे देखे हैं, आप बताइए, फिर मैं अंशांश कल्पना से बताऊंगा।
डॉक्टर पल्लवी मैम, आप कुछ बताना चाहेंगी? KIDNEY STONE के पेशेंट आपने कैसे देखे हैं मैम? काहीतरी सांगा ताई, कसे पेशेंट बघितले?
हेलो।
हाँ बोला, बोलिए।
हाँ सर, अ, जब किडनी के पेशेंट आते हैं ना तो एक सिम्टम्स वो हमेशा बोलते हैं कि दर्द जो है वो पीछे से स्टार्ट हो रहा है और आगे आ रहा है और नीचे तक जा रहा है, मतलब अ, बहुत रेफरिंग रेफरिंग पेन बोलते हैं, पीछे से स्टार्ट होके आगे आए आएगा और फिर अ, अ, पेनिस से पेनिस के जगह पे या तो ऊपर पेन ज्यादा रहता है। और फिर बोलते हैं कि दो धार लगती है जब पेशाब करते हैं तो कभी कभी किसी को जलन भी रहती है, तो अगर जलन रहेगी तो पित्त की संप्राप्ति मिलती है। और अगर खाली पेन रहेगा तो फिर हम वात को कंसिडर करते हैं कि ज्यादा उसमें वात है। और बहुत बार ऐसे होता है कि जो जिनको जो ड्राइवर लोग होते हैं कि घंटों घंटों वो ट्रैवलिंग करते तो वो उतना पेशाब उनका पानी भी कम जाता है और वो पेशाब को रुका के रखते हैं, तो उनको सर ये प्रॉब्लम रहती है। और कभी कभी यूरिन का जो नेचर है वो एसिडिक रहता है, तो अगर एसिडिक नेचर की यूरिन रहेगी, अ, मतलब पानी कम पीते तो एसिडिक लेवल बढ़ती है यूरिन का नेचर, तो फिर उसको मूत्राशमरी होने के चांसेस ज्यादा रहते हैं। तो सर इसमें वेगावरोध की तो हिस्ट्री मिलती है और पानी कम पीना या तो सूखा धान्य खाना ये भी मिलता है। और उसमें सर हम अगर उसको अगर ट्रीटमेंट के हिसाब से देखा जाए तो यहाँ पे बस, बस्ती विरेचन और स्नेहन करेंगे तो अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। जैसे कि वरुणादि कषाय है, गोख गोक्षुरादि काढ़ा है, या तो एक सर चंदन आसव का मैंने अच्छा रोल देखा है, जहाँ पे अश्मरी के कारण अगर पेन रहेगा तो चंदन आसव उसमें अच्छा काम करता है सर। और बाकी हम अवपीड़क स्नेह देते हैं और मतलब खाना खाने के पहले घी लेने को बोलते हैं, खाना खाने के बाद में घी लेने को बोलते हैं, चांगेरी घृत बोलते हैं। अगर वात वात का संप्राप्ति ज्यादा मिलता है, अगर पेन ज्यादा रहेगा तो चांगेरी घी बोलते हैं, शतावरी घृत, दाढ़ी मादी घृत अगर पित्त का संप्राप्ति मिलता है, अगर जलन रहेगा तो। लेकिन जलन रहेगा तो उसमें हम प्रवाल पिष्टी भी यूज कर सकते हैं, तो प्रवाल पिष्टी वो सिम्टमेटिकली काम करेगा कि बर्निंग है वो कम करेगा। और बाकी जो द्रव्य बताए गए हैं कि पुनर्नवा है और हजरल यहूद भस्म भी हम यूज कर सकते हैं इसमें। और कल्याणक क्षार उसमें बताया गया है कि वा, वातज रहेगा तो कल्याणक क्षार अच्छा काम करता है, लेकिन वो अगर पित्त प्रकृति रहेगा तो क्षार का यूज ज्यादा नहीं करना चाहिए, नहीं तो वो रैशेस डेवलप करता है बॉडी के ऊपर। और और बहुत सारे सर, और अगर यूरेटर में अगर स्टोन रहेगा तो सर वो ज्यादा तकलीफ देता है क्योंकि वो घिस के आता है नीचे, तो वहां पे पेन भी ज्यादा रहता है और कभी कभार उसमें ब्लड भी आता है। अगर ब्लैडर में रहेगा स्टोन और किडनी में रहेगा तो उतना वो सिम्टमेटिकली इतना नहीं दिखेगा, लेकिन अगर यूरेटर में रहेगा तो वो ज्यादा दर्द देता है। तो उसमें उसमें हम थोड़ा सा जैसे आप बताते हैं कि कनकासव का भी यूज करना चाहिए और थोड़ा सा पेन ज्यादा रहेगा तो दशमूल काढ़ा भी हम यूज कर सकते हैं सर। और अगर बस्ती देना चाहेंगे तो सहचरादि बस्ती सर इसमें, सहचरादि बस्ती इसमें सर अच्छी काम करती है पेन के लिए।
जी बहुत अच्छा बताया आपने, बहुत अच्छा बताया। जी बहुत अच्छा बताया आपने मैम। अब आगे, हाँ और कोई बताना चाहते हैं इस पे?
Thank you sir.
सूरज जी आप कुछ बोलना चाहते हैं इस टॉपिक पर?
सर मैंने मतलब अ, देखा था, मतलब अ, मेरी अ, माँ को ही था मतलब ये प्रॉब्लम, मतलब यूरिन में ब्लड आया था एक दिन, तो उधर मतलब शतावरी शतावरी कल्प यूज किया था और अ, बाकी भी ड्रग्स यूज किए थे वो याद नहीं, पर शतावरी कल्प दिया था तो मतलब वो ब्लीडिंग रुक गई थी। और सर अ, स, हमारे सर से सुना था एक दो ड्रा- अ, दवाई, बहुत अ, समय हो गया, शंखवटी और गोक्षुरादि गुग्गुल मतलब यूज करते हैं हमारे सर। मतलब पूरे मेडिसिन नहीं मालूम, पर ये दो मेडिसिन यूज करते कभी कभी कंडीशन के हिसाब से।
जी।
श- शंखवटी अ, सर ने बताया था, मतलब मेरे को थोड़ा थोड़ा याद है कि वो भेदन करती है वो मतलब आश्मरी का। और ये गोक्षुरादि अ, नहीं, सॉरी गोक्षुरादि नहीं, श्वद राष्ट्रादि गुग्गुल क्या करता है मतलब वो फ्लशिंग जैसा काम करता है, और जो भेदन किया हुआ है वो मतलब स्टोन को बाहर निकालने के लिए अच्छा रहता है। और सर एक एक चीज और सुनी थी हमारे सर से कि शंखवटी को अगर दाड़िमादि घृत के साथ दिया जाए तो मतलब वो पेन रिलीफ में अच्छा होता है।
बहुत अच्छा बताया आपने। अब हम ना अ, दो- दोषों के अंशांश कल्पना से इस पे पढ़ेंगे, फिर बाकी लोग से भी बात करेंगे। वातज अश्मरी जो रहता है उसमें पेन बहुत ज्यादा रहता है। तो श्लोक में माधव निदान में क्या बताया, तत्र वाताद भृशम चार्तो दंतात खादति वेपते गृहाति मेहनम नाभि पीड़यति अ- अनिशम क्र- क्वणन सानिलम मुंचति सकृन मुहुर मेहेति बिंदुशः शावावरणा अश्मरी चास्या सचिता कंटकैरिवा। इसका मतलब यह है कि वातज अश्मरी में बहुत ज्यादा पीड़ा होती है, बहुत ज्यादा सीवियर पेन होता है। वेदना के कारण रोगी बार बार कहारता है, ऐसे कराहता है बहुत ज्यादा, और दांत जो है होंठ दबाता है, दांत से होंठों को दबाता है, इतना पेन होता है। कंपायमान होता है, कंपन आता है बहुत ज्यादा।
रुग्ण मूत्रेंद्रिय में बार बार हाथ लेता है, कराहता है, नाभि प्रदेश में पीड़न होता है, रुग्ण को बार बार मल प्रवृत्ति होती है, अपान वायु का गुदमार्ग से अधिक निस्सरण होता है, मतलब बहुत ज्यादा गैस निकलता है उसको, मूत्र प्रवृत्ति भी बार बार होती है, थोड़ी थोड़ी होती है। और इसमें जो स्टोन रहता है, आप लोग को जैसे स्क्रीन पे दिख रहा है वैसे ही धूसर वर्ण की बहुत कांटे युक्त दिखाई देती है, ड्राइनेस बहुत रहता है। और चरक ने कदम्ब पुष्प के समान यह वातज अश्मरी होती है, जो कदम का फूल रहता है उस तरह से रहता है, ऐसा बताया है। फिर पित्तज अश्मरी, पित्तज अश्मरी में बोला है कि पित्तेन दह्यते बस्ती पच्यमान इवोष्ममान भल्लातकास्ति संस्थाना रक्त पित्ता सिताश्मरी, मतलब उसमें बर्निंग बहुत ज्यादा हो रहा है। और पच्यमान व्रण शोथ की तरह, जैसे कोई जख्म है वो पच्यमान अवस्था में पक रहा है तो कैसे पेन होता है, बहुत ज्यादा बर्निंग होता है, वैसे होता है। और ये जब निकलता है तो भल्लातक के बीज के जैसा होता है, इसका रंग पीला या लाल हो सकता है। इसी तरह से कफज अश्मरी, बस्तिर निस्तुद्य इव श्लेष्मणा शीतलो गुरुः अश्मरी महती श्लक्षणाम मधुवर्णा अथवा सीता। इसमें बहुत ज्यादा तोदवत वेदना, स्विच बोने की तरह वेदना हो रही है, शीतलता आ रही है, शैत्य हो रहा है और गुरुता हो रही है। यह बहुत मुलायम रहती है अश्मरी, और इसका वर्ण जो होता है जैसे शहद होता है या सफेद, ऐसा हो सकता है। इसी तरह से जो शुक्राश्मरी है, शुक्र का वेग धारण करने से होती है। शुक्राश्मरी तु महताम जायते शुक्र धारणात् स्नानाच्युत मुक्तम ही मुष्कयो अंतरे निलः शोषत्युपग संगृह शुक्रम तत्शुक्रश्म शुक्रश्म अश्मरी। मतलब शुक्रवेग का विधारण करने से शुक्राश्मरी उत्पन्न होती है। अगर कोई काम वासना में कोई इंसान है और मैथुन के कारण उसका शुक्र स्वस्थान से च्युत हो गया है, च्युत मतलब वहां से निकल गया है, अब वो निकल गया है लेकिन बाहर नहीं निकला है, बीच रास्ते में, और उसका उसको रोक दिया बीच रास्ते में, जैसे घोड़ा है बहुत जोर से भाग रहा है और उसको टारगेट तक पहुंचने के पहले ही आपने रोक दिया, वैसे ही जो शुक्र है वो बाहर निकलने के पहले ही बीच में रोक दिया गया, तो वो शुक्र उधर ही वैसा स्थिर रहता है और वो शुक्र का वायु से शोषण होता है, क्योंकि उसको निकालने वाला कौन है, तो वायु है। अब वायु को प्रेशर है बहुत ज्यादा, और वो वायु है वो रुक्ष गुण युक्त है, शीत गुण युक्त है, उसको सुखा देगा, तो उसका शोषण होता है और वो शुक्राश्मरी का रूप धारण करता है। वो बस्ती के स्थान पे पीड़ा करता है क्योंकि वायु प्रेशर निकालता है वो स्टोन को निकालने का, खुद ही सुखाया भी है उसने, शुक्र को सुखा के स्टोन बनाए और उसी को निकालने का कोशिश करेगा, तो वो नहीं निकल पा रहा है शुक्र, तो इसलिए पीड़ा होती है। मूत्र कृच्छता होती है, यूरिन नहीं निकल पाता है, वृषण में स्वेलिंग आ जाती है, बहुत डेंजरस कंडीशन होती है, पूरा जो टेस्टिकल है स्वेल्ड हो जाते हैं, बहुत ज्यादा तकलीफ होती है। मैंने ऐसे एक पेशेंट देखा था जो जैन मुनि थे, तो जैन मुनि लोगों को भी व्रत होता है कि आप लोगों को ये रहना है, ब्रह्मचारी रहना है, तो अगर उनको वेग आ गया, और ऐसा जैन धर्म में बोला है कि जैन मुनि लोगों को दूध नहीं पीना चाहिए, ऐसी वृक्ष चीजें नहीं खाना चाहिए जिससे शुक्र का वेग आए, क्योंकि उनकी साधना बहुत कठिन होती है। और वो भी जैन धर्म में श्वेतांबर और दिगंबर ऐसे दो टाइप रहते हैं, दोनों लोगों को ब्रह्मचर्य पालन करना बहुत जरूरी होता है। तो मैंने एक जैन मुनि देखे थे जो उनको इतना ज्यादा वृषणों में शोथ हो गया था, बहुत ज्यादा ऐसे स्वेल्ड हो गया था। जो बताया गया है वो ग्रंथों में, वो सच में ऐसा मैंने तो देखा है, इसलिए मुझे मालूम है। और मैं कोई भी पेशेंट देखना चाहता हूँ, मुझे आप कभी भी बोलिए एक लेक्चर ले लो या पेशेंट देख लो, मैं देखना चाहता हूँ। मैं उस दृष्टिकोण से दुनिया को देखता हूँ। तो मैंने देखा था, मुझे वैसा चीज सच में पता चला था। तो यहाँ पे पीड़न होती है और कभी-कभी मूत्र मार्ग से शुक्र बाहर निकलने का कोशिश होता है, लेकिन वो अश्मरी नहीं के ग्रथित शुक्र होता है, थोड़ा थोड़ा मतलब गांठ गांठ शुक्र निकलता है अगर निकालने का कोशिश करेंगे तो। और इसमें बहुत ज्यादा मूत्र वेग अवरोध की वजह से जैसे पेन हो रहा है वैसे पेन भी हो रहा है। और वातज पित्तज कफज तो ज्यादातर छोटे बच्चों में होती है या किसी में भी हो सकती है, लेकिन शुक्राश्मरी जो होती है केवल और केवल जो युवावस्था के पुरुष हैं, मेल लोगों में ही रहती है, और जो यंग है उनमें ही रहती है। छोटे बच्चों में शुक्राश्मरी का कोई नामो निशान नहीं होता, और वृद्ध लोगों में भी नहीं रहता है। वृद्ध लोगों में तो अपने आप इरेक्टाइल डिसफंक्शन रहेगा या वो लोग वीक रहते हैं, वो शुक्र वेग का धारण और उनका कुछ नहीं, उनका कॉन्सेप्ट रहता। तो युवावस्था में ही ये रहता है। छोटे बच्चों में शुक्र अव्यक्त रहता है, तो छोटे बच्चों में ये शुक्राश्मरी नहीं होता है, इसको हमेशा ध्यान में रखिए। इसी तरह से जब KIDNEY STONE छोटे छोटे टुकड़ों में हो गई है, मतलब टूट फूट गई है, तो उसमें जिस तरह से रेत का कण होता है उस तरह से मूत्र शर्करा हो जाता है। ये छोटा अश्मरी के लिए छोटे छोटे जो पार्टिकल्स हैं उसको हम मूत्र शर्करा बोलते हैं। इसके बारे में माधव निदान में बोला है, अश्मरी शर्करा चैवम तुल्य संभव लक्षणे विशेषणम शर्कराया शृणु कृत्यतो मम पच्यमाना अश्मरी पित्तो पित्ता शोष्यमाण च वायुना विमुक्त कफ संधाना शरंती शर्करा मता। इसका मतलब है कि अश्मरी और शर्करा ये दोनों समान लक्षण है, लेकिन अश्मरी में अश्मरी में पित्त से परिपाचित और वायु से शुष्क होने के बाद इसमें कफ का क्षय हो जाता है, थोड़ा कफ का क्षय हो रहा है, इसलिए अश्मरी छोटे छोटे टुकड़ों में कन्वर्ट हो जाती है, उसको शर्करा बोलते हैं। इसमें भी बहुत ज्यादा मूत्रकृच्छता होती है। अगर ये छोटे छोटे कण भी आने लगे तो वेदना होती है, और निकलने के बाद जैसे थोड़ा पार्टिकल निकल गया तो वेदना कम हो जाती है, ऐसे बार बार होता है। और वायु प्रतिलोमित हो जाती है, अगर उल्टे डायरेक्शन में जा रही है तो अनुलोमित नहीं है, प्रतिलोमित है, तो मूत्रवह स्रोतस में अवरोध होता है, उसमें वेदना होती है बहुत ज्यादा, दुर्बलता आती है, कृशता आती है, कुक्षिशूल होता है, अरुचि, पांडु, सदाह मूत्र प्रवृत्ति, बर्निंग भी होता है। उसी तरह से तृष्णा होता है, हार्ट के एरिया में हृदय प्रदेशी वेदना होती है, छर्दी होता है, उल्टी आता है, प्रोजेक्टाइल वॉमिटिंग। जब मैं फर्स्ट ईयर बीएमएस में था तो एक हमारी सीनियर थी, तो वो कॉलेज से आई अचानक और अपने रूम पे गई तो उनको इतना वॉमिटिंग होने लगा, प्रोजेक्टाइल वॉमिटिंग। तो उस टाइम में जब 97 98 था, जब मैं फर्स्ट ईयर में था, तो टीवी वगैरह नहीं था उतना लोगों के पास, मतलब हॉस्टल में कहाँ टीवी, रेडियो होता था। इतना जोर से उल्टी आया कि उनका रेडियो पे पूरा वो चला गया उल्टी, वॉकी टॉकी टाइप रेडियो था, तो वो पूरा पूरा गंदा हो गया पूरा। तो फिर उनको फिर हॉस्पिटल ले गए, तो हॉस्पिटल में जाने के बाद भी उल्टी हुआ, इतना उल्टी हुआ कि जो वहां का टाइल्स था वो पूरा साफ हो गया, इतना एसिड था उसमें। जैसे हम टाइल्स को साफ करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, एसिड से साफ करते थे पहले के जमाने में। तो इतना ज्यादा हुआ उनका पित्त, इतना एसिड था कि पूरा पित्त निकलने से टाइल साफ हो गया। तो इसमें भी प्रोजेक्टाइल वॉमिटिंग होती है KIDNEY STONE, और उनका डायग्नोसिस भी बाद में वही पता चला। डॉक्टर लोगों को लगा कि इनको अपेंडिसाइटिस है, लेकिन अपेंडिसाइटिस नहीं था, KIDNEY STONE था। ठीक है, तो इसका साध्य साध्यत्व क्या बताया है कि जिस रोगी का वृषण और नाभि प्रदेश में शोथ हो गया है और मूत्र प्रवृत्ति पूरी तरह से ब्लॉक हो गया है, पूरा यूरिन बंद हो गया है, जो बहुत ज्यादा पेन हो रहा है, उसका स्टोन बहुत ज्यादा बड़ा है, तो वो असाध्य होता है, मृत्यु तक लेके जाता है। अगर वो नया है तो वो इजीली क्योरेबल है। जो वृद्ध लोगों में हो गया, बूढ़े लोगों में हो गया, बहुत ज्यादा बड़ा है, वो भी असाध्य अवस्था में जाती है, उसको सर्जरी कराना पड़ता है। सर्जरी कराने से वो इजीली निकल जाती है। और जो बच्चों में होती है वो भी सुख साध्य होती है, वो जल्दी निकल जाती है। अब चिकित्सा के लिए ऐसा बताया गया है कि मूत्राशमन मूत्र शर्करा के लिए वातज और कफज मूत्र चिकित्सा जैसे चिकित्सा करना होगा। तो इसके लिए अश्मरी का भेदन करना जरूरी है, मूत्रल दवाइयां देना जरूरी है, और पाचन करना भी बहुत जरूरी है, आम का पाचन होना चाहिए। तो अगर बहुत बड़ी है तो उसका सर्जरी भेदन करना बहुत जरूरी है। अगर छोटी है तो हम लोग स्नेह वगैरह देते हैं, जैसे कि पल्लवी मैम ने बताया अवपीड़क स्नेह, अग्नि को बढ़ा के, अग्नि को बढ़ाते हुए हम लोग दीपन पाचन अनुलोमन देते हुए हम लोग खाने के पहले 25 एम एल, खाने के बाद 25 एम एल, ये 25 एम एल में एक अंदाज से बोल रहा हूँ, एक स्टैंडर्ड है, उसको कम ज्यादा कर सकते हैं पेशेंट के हिसाब से। तो वो देने से अश्मरी निकलने में इजी जाता है। अवपीड़क स्नेह देना है, पाषाण भेद, अश्मंतक, अतिबला, उशीर, वृक्षादनी, व्याघ्री, गोक्षुर, यव, कोल, कुलत, वरुण, उष्कादि गण के द्रव्यों से सिद्ध किया हुआ घृत अगर हम दे तो बहुत अच्छा फायदा होता है। यह वाताश्मरी भेदन के लिए बहुत उपयोगी रहता है। इसी तरह से अगर हम एरंड, कंटकारी, गोक्षुर, इक्षु मूल, गन्ने का जो मूल है वो ले लिया और दही के साथ अगर सेवन किया तो अश्मरी भेदन अच्छे से होता है। इसी तरह से जो तृण पंचमूल के मेडिसिन है, जैसे कि कुश, काश, शर, पाषाण भेद, दर्भ, विदारी कंद, वाराही कंद, शालीमूल, गोक्षुर, पाठा, पुनर्नवा, शिरीष, इनका क्वाथ बनाना है, उनसे सिद्ध घृत करना है और वो खाने के लिए देना है, या ककड़ी का बीज देना है, शहद देना है और शिलाजीतु देना है, तो इससे पित्ताश्मरी का भेदन अच्छे से हो जाता है। कफाश्मरी का भेदन करना है तो वीर तरवादी गण बताया सुश्रुत संहिता में, वो देना है। विदार्यादि गण सुश्रुत संहिता में बताया, वरुणादि गण, मुश्कादि गण, इसकी गोलियां आती है महाराष्ट्र में, वो गण के द्रव्य या जो जो अवेलेबल है वो दें, तो उसके साथ गुग्गुल दे, मरीच दे, कुष्ठ दे, चित्रक दे, कटु रसात्मक द्रव्य दे, उष्ण वीर्यात्मक कटु विपाकी दे, तो वह उससे सिद्ध घृत बना दिया ये सारा, तो ये कफाश्मरी को निकाल देता है। इसी तरह से क्षार देते हैं, दूध देते हैं, यवागु देते हैं, जैसा अश्मरी है वैसे अनुपान के साथ देते हैं। इसी तरह से उसको निकालने के लिए गोक्षुर, अजमोदा, कदम्ब मूल, बिल्व मूल से सिद्ध क्वाथ देते हैं, या सुरा या उष्णोदक के साथ देते हैं, तो अश्मरी पातन होता है। शिग्रु मूल का क्वाथ है, जो सहजन है ड्रमस्टिक, उसका रूट का क्वाथ बना के देने से अश्मरी निकल जाता है। या तिल, अपामार्ग, कदली, पलाश, यव, इसको गोमूत्र के क्षार के साथ देने से अश्मरी निकल जाता है। गोमूत्र के साथ देना है। दुग्धम च मूत्रम च विरेचनानि, विरेचन भी करता है और कोई भी मूत्र लेंगे तो मूत्र अच्छे से निकलेगा। जैसे पुनर्नवा, तंडुलोदक, चावल को धो के, कच्चा चावल को भिगो के रखना है और वो पानी पीने के लिए देना है, वो मूत्रल होता है। पुष्काश, जो तृण पंचमूल के क्वाथ है उसका प्रयोग करने से फायदा होता है। वायु का अनुलोमन करने के लिए बस्ती का प्रयोग करना है, अनुवासन बस्ती, मात्रा बस्ती देना है। और औषधि द्रव्य में चंद्रप्रभावटी, गोक्षुरादि गुगुल, पाषाण भेद, पत्थर बेर, फिर पुनर्नवादि भद्राश्म चूर्ण जो रहता है, बदराश्म, पत्थर बेर, भद्राश्म जो बेर के समान जो पत्थर होता है उसको घिस के उसका चूर्ण देते हैं। या पुनर्नवादि क्वाथ, पुनर्नवासव, उशिरासव, वरुणादि क्वाथ। इसी तरह से वरुणादि क्वाथ को हम कंटिन्यू एक साल तक चलाते हैं कि वो फिर से तकलीफ ना दे। इसी तरह से अगर नहीं हुआ तो सर्जरी करना पड़ता है। शुक्राश्मरी है उसको शुक्र निकालने के लिए बोलना है, मैथुन करने को बोलना है, और वृक्ष दवाइयां देनी है, मुर्गे का मांस देना है, प्रमदास्थि के साथ मैथुन करना, यह भी चिकित्सा बताया। पथ्यापथ्य में बोला है कि जो बीज वाले पदार्थ हैं जिसमें कैल्शियम फॉस्फेट होता है या कैल्शियम फॉस्फेट या सल्फेट, तो ऐसे चीजें किसमें होती है, तो टमाटर के बीज में, टमाटर के बीज नहीं देना है, फूल गोभी नहीं देना है, बंद गोभी नहीं देना है, पूरी तरह से बंद करना चाहिए। और यूरिन ज्यादा हो इसके लिए दीपन पाचन करके पानी ज्यादा पीना है, नारियल पानी पीना है, और जो ताड़ का जो पानी रहता है, ताड़ वृक्ष का, जिसको हम नीरा बोलते हैं महाराष्ट्र में, वो देना है। और क्या चीज नहीं खाना है, तो उष्ण तीक्ष्ण विदाही और तले हुए पदार्थ नहीं खाना है, मूत्रवेग का अवरोध नहीं करना है। तो अगर हम लोग देखेंगे ना तो जो KIDNEY STONE होते हैं, आप लोग के स्क्रीन में दिख रहा है, KIDNEY STONE अलग अलग तरह से होते हैं केमिकली। कोई कैल्शियम स्टोन होते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट होता है, यूरिक एसिड के स्टोन होते हैं, कभी कभी फॉस्फेट होते हैं, कभी सोडियम यूरेट होता है, कभी कभी ऑक्सलेट होता है, कभी कभी स्टुवाइट स्टोन होता है, कभी सिस्टाइन स्टोन रहता है। ऐसे अलग अलग रहते हैं। कुछ लोग सिस्टेन, जेंथिन, इंडिकेन ऐसे तरह के अश्मरी निकलते हैं। और इसमें हम और देखते हैं तो यूरिक एसिड के स्टोन रहते हैं, सोडियम यूरेट के स्टोन रहते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट के रहते हैं, कुछ फॉस्फेट टाइप के स्टोन रहते हैं जो कफज अश्मरी से मिलते हैं, कुछ ऑक्सलेट टाइप के रहते हैं वो वाताश्मरी जैसे दिखते हैं। जब इनका भेदन होता है तो जो शर्करा टाइप निकलता है उसको gravel, G R A V E L, उसको हम लोग मूत्र शर्करा बोलते हैं, मॉडर्न साइंस में gravel, G R A V E L ऐसा बोलते हैं। इस तरह से हम अश्मरी की चिकित्सा करते हैं तो बहुत अच्छा फायदा होता है। और यूरेटर को डायलेट करने के लिए हम लोग कनकासव देते हैं, उससे वो डायलेट होता है, अच्छे से निकलने में आसानी होती है। इंजुरी ना हो इसलिए ओपियोइड्स नहीं देना चाहिए। मूत्रल दवाइयों में वरुणादिक्वाथ, गोखरू काढ़ा और गोक्षुर का पानी का हिम या धनिया धनिया जीरा फांट, ये सब जब देते हैं ना तो अच्छे से यूरिन होता है। गन्ने का रस ज्यादा से ज्यादा पिलाइए, दीपन पाचन के साथ में, अग्निमंद नहीं होना चाहिए, बर्फ वाला नहीं देना है, उससे बहुत अच्छा फायदा होता है। अब मनीषा सिंह मैम आप कुछ बोलना चाहेंगी? KIDNEY STONE में आप क्या देती हैं मैम? प्रणाम मैम।
जी सर, प्रणाम सर। सर अ, सब कुछ आपने बता दिया, वातज, कफज और पित्तज सारे संप्राप्ति के अनुसार पेशेंट को लेते हैं और पेशेंट को पहले उसका अ, हेतु देखते हैं क्यों हुआ। ये सारे क्राइटेरिया को आपने बहुत अच्छे से डिफाइन कर दिए सर। अ, इसमें जैसे अ, रोगी को एक सर्टन एज के बाद थर्टी थर्टी फाइव के बाद जो होता है, ये रियली ऐसे कॉज मिलते हैं। और लॉन्ग टाइम तक हम रोगी को कैसे स्वस्थ रखें, इसके लिए भी हमें ध्यान देना पड़ता है। यूजुअली पेशेंट को पहले दीपन पाचन करने के बाद उसको कोष्ठ शोधन करते हैं। कोष्ठ शोधन के लिए हमारा त्रिदोषनाशक जो त्रिफलादि क्वाथ होता है, यष्टि मधु गोक्षुरु के साथ में क्वाथ बना करके उसको स्नेह के साथ, जैसे घृत हो गया या तेल हो गया, उसको मिला करके फिर उसको अनुवासन बस्ती देते हैं। फिर साथ में फिर बीच बीच में उसको निरूह बस्ती भी देते हैं। निरूह बस्ती में क्वाथ की मात्रा बढ़ा करके और गौमूत्र और शिलाजीत और गोक्षुरादि और इसका वरुण और गोक्षुरु चूर्ण, इन सबको मिला करके भी क्वाथ बना करके उसको निरूह बस्ती देते हैं। सीट बाथ का भी इसमें बहुत अच्छा रोल है। सीट बाथ कराते हैं, वात सामक औषधियों के साथ, काढ़ा के साथ बैठा देते हैं पेशेंट को। तो जैसे काफ़ी पेनिक कंडीशन होती है तो उसमें बहुत अच्छा लाभ मिलता है नाभि पूरण करके। और इसमें मैं पत्र देती हूँ सर, एक मेरे यहाँ उसका पत्र है पाषाण भेद का, उसको पाँच सात पत्तियों को बॉईल करके सुबह खाली पेट पीने को देते हैं। तो फाइव टू एट एम एम के पथरी तो वैसे ही निकल जाते हैं, नारियल पानी पे रखते हैं, थोड़ा सा लंघन कराते हैं और दो तीन दिन के यूरिन के साथ में वो फिर बाहर आ जाते हैं। बड़े साइज के रहने में थोड़ा सा उनको समय लगता है। तो जैसे औषधियाँ हमारी रहती हैं, पुनर्नवा, गोक्षरू और वरुणादि कषायम साथ में चलाती हूँ मैं इसको। और पंचकोल कुलत्थ्यादि कषायम बहुत अच्छा काम करता है इसमें। यदि नहीं है अवेलेबल तो कुलत्थी के क्वाथ को बना करके या दाल जैसे उसको पका करके पतला करके हिम के रूप में उसको भी सुबह शाम एक एक गिलास सेवन करने को देते हैं। और साथ में सर वो पेशेंट की कंडीशन देखते हैं, शोथ है या ज़्यादा कंडीशन उसके जैसे यूरेथ्रल में है और जैसे उसमें आ गया, यूरिनरी ट्यूब में आ गया तो फिर ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, बहुत ज़्यादा बहुत पेनिक होते हैं। तो उस कंडीशन में हमारी वस्ती बहुत अच्छा काम करती है। वस्ती चिकित्सा उस कंडीशन में पेशेंट को ऐसा लगता है कि अब जा रहा हूँ सर्जरी कराना है, कुछ पेन रिलीफ नहीं हो रहा है, तो उसमें तो बढ़ता है। जैसे साथ में कनकासव और आ, साथ में शंख भस्म और कनकासव का प्रयोग करने से पेन भी सबसाइड हो जाता है। तो इस तरह से उनको साथ में पेशेंट के अकॉर्डिंग क्या कैसी जरूरत है, औषधियाँ तो बहुत सी हैं लेकिन उसी के अकॉर्डिंग उसको देना है। और पेशेंट सेंटीमीटर वाले भी जो स्टोन है वो भी उनके धीरे धीरे, जैसे पथरी का हमको यदि इंडिकेशन मिल गया कि इतने एमएम का है तो वैसी कंडीशन में हमको उस मात्रा में हमको देना है मेडिसिन। ऐसे हम बहुत ज़्यादा हाई उसका मेडिसिन दे दिए और ब्रेक होकर के वो फंस जाता है तो बहुत मुश्किल होता है, वो कंडीशन बहुत ही पेनिक होता है। तो हमें वैद्य को हमेशा ध्यान रखना कि पेशेंट को धीरे धीरे डिसॉल्व करके नारियल पानी का अच्छा सेवन करें, कुलत्थ्यादि का सेवन करें और ये पाषाण भेद का, पाषाण भेद ये भस्म के रूप में इसको भी प्रयोग करते हैं। साथ में यदि यूरिन ऑब्स्ट्रक्ट हो रही है तो शीत प्रभा बहुत अच्छा काम करता है, इसमें टैबलेट दो दो देते हैं सुबह शाम, तो यूरिन पास आउट बहुत अच्छी होती है। और क्षारीय जैसे मूली स्वरस वगैरह खाने के लिए उसको पका करके खिचड़ी वगैरह पतले खिचड़ी में इसको भी देते हैं तो फायदा होता है सर। और मैंने तो ऐसे में ही स्टोन निकाले हैं पेशेंटों के। जी सर, बाकी तो आपने बहुत सारा डिटेल बता दिया सर।
जी, और किसी को कुछ बोलना है तो बोल सकते हैं ये टॉपिक पर। KIDNEY STONE में आप लोग का कुछ अनुभव।
बोलिए वीना मैम।
हेलो सर,
हाँ जी बोलिए मैम।
मैं अश्मरी में अवपीड़क स्नेह देती हूँ और पाषाण भेदादि योग, उसमें पाषाण भेद रहता है, कंटकारी, गोक्षूर, यवक्षार, अपामार्गाक्षार देती हूँ और लता करंज देती हूँ सर।
जी। जी।
और टैबलेट में मैं चंद्रप्रभा, शिलाजीतवटी ऐसा देती हूँ और कुलत्थयुष और तंडुलोदक के साथ शिलाजीत वटी, चंद्रप्रभावटी देती हूँ सर।
जी।
तीस तीस मिली घृत अवपीड़क स्नेह का तीस तीस मिली खाने के पहले और बाद में तीस मिली घृत, गोघृत देती हूँ मगर मैं।
हाँ मैम, बहुत अच्छा, चंद्रप्रभा बहुत अच्छा काम करता है मैम।
और मा- शूल ज्यादा है तो स्नेहन, बाह्य स्नेहन स्वेदन, अम, तब स्थानिक स्नेहन स्वेदन देती हूँ शूल कम होने के लिए, या बस्ती। मूर्छित तिल तैल का, तिल तैल मूर्छित करके उसका बस्ती देती हूँ सर मैं। बस इतना ही हो।
जी बहुत अच्छा बताया आपने मैम।
Thank
जी और किसी को कुछ बोलना है क्या? डॉक्टर प्लीज।
सर याच्यात ब- बोलू?
हाँ जी बोलिए सर।
हाँ, इसमें सर बालम खीरा और कुरडू बीज चलता है क्या?
हंड्रेड परसेंट।
क्योंकि ये नासिक डिस्ट्रिक्ट में बहुत जन देते हैं।
हाँ
बालम खीरा कुरडू बीज अ, बहुत चलाते हैं।
जी, और ना इसमें कलमी सोरा भी देते हैं, और कलमी सोरा श्वेत परपटी भी देते हैं।
यू सर। अम, अभी जो डॉक्टर बोल रहे थे ना, तो कुरडू के, वो कुरडू के बिया कैसे संकलन करते, उसका इतनी छोटी बीज रहती है ना उसकी, कुरडू बहुत है हमारे यहाँ भी, मगर संकलन नहीं।
अब है सर।
मैडम उसका जो फूल आता है ना, वो फूल लेके आना है, उसको थोड़ा सा मसल देना है, जैसा गेहूं वगैरह लेके कैसे मसलते वैसा मसल देना है, वो निकल जाता है।
हाँ। हाँ। हाँ।
फिर वो थोड़ा छान के दिया, नहीं तो हवा भी थोड़ा सा ये कर दिया तो आहिस्ता आहिस्ता फूक मार के वो निकाल दो, निकल जाता है, वो मिल जाता है फिर। पर बहुत टाइम लगता है, बहुत छोटी छोटी बीज रहती है।
ओ, हाँ बिल्कुल छोटी है बीज। और कितना देना वो बीज?
मैं तो मैडम ये देता हूँ, वो अपना आइसक्रीम का नहीं तो चाय पत्ती डालते हुए छोटा टीस्पून रात में गर्म पानी में भिगोने को बोल देता हूँ, क्योंकि वो जल्दी चबाने पे ही नहीं जाता, तो फिर वो उसको सुबह चबा चबा के खाने के लिए देता हूँ खाली पेट।
हाँ। हाँ। ओ,
बाद में कुल्थी योज देता हूँ उसके साथ, फिर बालम खीरा उसको दो बार देता हूँ सुबह शाम।
हाँ। ओके।
Okay, thank you.
ये बालम खीरा मिलता है क्या सर?
हाँ सर, वन एटी रुपीज एमआरपी है उसकी, सायरप मिलता है उसका।
अच्छा।
नहीं तो बारम पे बालम कीरा का गीला फ्रूट तो पॉइजनस रहता है, उसको जब सुखा के फिर उसका ये बना सकते, पाउडर बना सकते, फिर उसको भी आप पानी में भी घोल के दे सकते।
जी।
बालम खीरा के बीज देते हैं क्या?
नहीं नहीं सर मैडम, पूरा फ्रूट ही है, उसको सुखा नहीं लगा पहला, उसको गीले में ही काट लेना है बारीक बारीक टुकड़ों में, जैसा आम काटते छोटा छोटा टुकड़ा वैसा काट लेना है, उसको सुखा देना है, फिर उसकी पाउडर बना देना है। बाद में आपको चाहिए तो वो आप आसवारिस जैसा भी बना सकते हैं, नहीं तो वो मार्केट में आसवारिस जैसा ही बनाया है उन्होंने, और वही देते वन एटी रुपीज का कुछ भी टू हंड्रेड एम एल आता है, दो तीन कंपनी बनाती है।
पुनरुद्भव नहीं होना है उसके लिए क्या सर वरुणादि क्वाथ
मैडम वही देता हूँ मैं, एक बार मेरे इधर डॉक्टर थे तो उनको कंटिन्यू हो रहा था, वो दो तीन बार ऑपरेट किए थे, मैं उनको छह महीना चला है, उसके बाद उनको नहीं हुआ इससे दोनों से भी रिकरेंस से।
हाँ।
जी ठीक है, और किसी को कुछ बताना है तो बताइए, इसमें ऐड करिए। सूरज जी, गंगवार सर, हरिहर सर, किसी को कुछ ऐड करना है? KIDNEY STONE में आप लोग कुछ अलग चीज देते हैं? कुछ बोलिए राजकुमार जी, सुरेंद्र यादव जी, कुछ बोलिए आप लोग।
सर एक पॉइंट और रह गया, वो विध कर्म करते हैं, उसका भी बहुत अच्छा रिजल्ट आता है।
हाँ, कहाँ करते हैं? पैर की उंगली में?
हाँ सर, हाँ सर। ओके उधर।
अंगूठा में। जी, अंगूठा और उसके पहली उंगली के बीच में करते हैं ना?
जी। जी जी जी।
हाँ जी ठीक है। शशि तिवारी मैम, आप कुछ बोलना चाहेंगी? आप एरंड तेल देती हैं शुंठी के साथ अगर पेन हो रहा है तो?
हाँ सर, वो तो नॉर्मली ऐसे देते हैं, इसमें अ, उससे भी बड़ा हॉट फोमेंटेशन वगैरह से बहुत रिजल्ट मिलता है। और मैंने जितने KIDNEY STONE के पेशेंट देखे, क्योंकि मेरे हस्बैंड को भी KIDNEY STONE था, उनका 2002 में सर ऑपरेट हुआ था। तो मुझे याद है कि उसके पहले उनको हमेशा रात में दो से तीन बजे के आसपास फीवर वगैरह चढ़ता था और पेन वगैरह होता था। तो तब तो आयुर्वेद माइंडसेट भी नहीं था, हम लोग पढ़ रहे थे तो समझ में भी नहीं पाए थे। अब पता चलता है कि जैसे KIDNEY STONE वगैरह के पेशेंट्स रहते हैं तो फीवर वगैरह अगर उनको होता है, मतलब दो तीन महीने में एक बार हो रहा है तो ध्यान तो देते नहीं है, तो वहां पर उनका ज्वर की हिस्ट्री भी लेनी चाहिए। और <clears throat> मेरे हस्बैंड के केस में रहा होगा तो पानी वो शुरू से कम पीते।
आपका म्यूट हो गया मैम, शशि मैम, आप बोलते बोलते म्यूट कर दी खुद ही। शशि मैम, शायद नेटवर्क का प्रॉब्लम है।
हाँ जी सर, मेरी आवाज आ रही थी ना?
नहीं आ रही है। आपके हस्बैंड को हुआ था, बस इतना ही बताया आपने।
क्या हो रहा है?
फिर से म्यूट हो गया, पता नहीं कुछ गड़बड़ है। डॉक्टर महेंद्र सर आप कुछ बोलना चाहते हैं? प्रीति मैम, सविता मैम कुछ बोलना चाहते हैं? सूरज जी बोलिए।
हेलो सर, मैं मतलब अ, बोलना चाह रहा था कि मतलब हमारे इधर मैंने देखा था कि मतलब शंखवटी और ये दाड़िमादि घृत देते देते थे मतलब पेन मैनेजमेंट के लिए। तो सर अ, हमारे सर से मतलब सुना था मैंने कि डायनापार या कुछ तो इंजेक्शन रहता है जो मतलब मॉडर्न में देते हैं, वो भी पेन मैनेजमेंट के लिए रहता है।
जी।
तो और मतलब ऐसे अभी कैसा है कि इमरजेंसी में अगर कभी पेन हुआ मतलब ट्रीटमेंट चल रही है, तो ऐसा कोई मतलब और मेडिसिन है क्या जिससे मतलब अ, हमारे आयुर्वेद में भी मतलब तुरंत मेडिसिन लेके पेन कम हो जाए?
बस्ती है ना, बस बस्ती है, बस्ती देने से क- काढ़े का बस्ती दीजिए, पेन कम हो जाता है। इसी तरह से कनकासव और दशमूला रिष्ट दीजिए पीने को, वो भी एक एक कप आ, हर आधे आधे घंटे में देना है। दशमूला रिष्ट, कनकासव और इसमें हम अभयारिष्ट ऐसे दे सकते हैं, या कनकासव और दशमूला रिष्ट भी दिया ना, तुरंत पेन कम होता है सर। इसमें हजरल यहूद भस्म आ, फिर आ, और क्या देते हैं, अश्मरी हर चूर्ण देते हैं, पाषाण भेदादि चूर्ण देते हैं, ठीक होता है तुरंत।
हाँ सर।
जी सर, इसमें हमें वायु को जितने अच्छे से अनुलोमित करेंगे ना उतने जल्दी पेन सबसाइड हो जाता है और पुनर्भाव नहीं होता है। जैसे मैं, मेरे तो जितने भी पेशेंट हैं उनको कभी डबल नहीं हुआ। हमारी बस्ती जो चिकित्सा है ना वो यदि अच्छे से हम देते हैं और पेशेंट अच्छे से खान पान और पानी का अच्छा सेवन करता है तो दोबारा रिपीट हुआ ही नहीं है उनको, जबकि वो दो दो तीन तीन सर्जरी कराने के
मेरे
मगर मगर पानी का तो ज्यादा सेवन नहीं करना है तो कफ बढ़ जाता है ना।
बाद आए थे वो।
अग्नि अग्नि को ध्यान में रखते हुए।
नहीं, अग्नि को ध्यान रख के जितनी उसकी आवश्यकता है, और बीच में कोकोनट वाटर मैं बोलती हूँ कि कम से कम सप्ताह में एक दो बार आप लोग ले ही लिया करो।
हाँ, अग्नि को ध्यान में। हाँ।
और एक बार तो क्या हुआ, मेरे पेशेंट को मैं वमन करा रहा था, वमन करते करते इतना जोर से प्रेशर आया कि उसका यूरिन हो गया उधर ही, चेयर पे ही हो गया, और उधर स्टोन भी निकल गया। फिर उसने निकाल के ऐसे उठा के बताया कि देखिए मेरा स्टोन निकल गया। वमन का वेग भी <laughs> और ना इसमें बताया वाग्भट संहिता में आप देखेंगे, उसमें बोला है कि अश्मरी जो रहती है ना, उसको ऐसे कैसे तो डाल के और बांधना है, यूरिनरी ट्रैक्ट से बांधना है और घोड़े से खिंचवाना है, फिर वो स्टोन निकल जाता है। ऐसे कुछ कुछ विधि बताई है वाग्भट में, वो क्या मेथड है मुझे नहीं पता, लेकिन ऐसे बोला है। या बैलगाड़ी से जा रहे हैं और वहाँ उबड़ खाबड़ रास्ते से KIDNEY STONE निकल जाता है। ऐसे बहुत सारी विधियाँ बताई हैं। जी। और किसी को कुछ बताना है क्या इस पे? शशि मैम का तो आवाज ही नहीं आ रहा। शशि मैम कुछ मर्म पॉइंट बता सकती है, एक्यूप्रेशर या एक्यूपंचर?
सर इंद्रबस्ती मर्म इसमें स्टिमुलेट करेंगे तो उससे यूरिन का बहुत अच्छा हो जाएगा। और एक चीज और कहा जाता है कि जैसे जो लोग नहाते हैं, नहाने के बाद में अगर तुरंत यूरिनेशन करते हैं तो उन लोग को भी स्टोन वगैरह की प्रॉब्लम नहीं होती है।
लेकिन हाँ, नहाने में है, जैसे पुराने टाइम में लोग नदी वगैरह में नहाते थे, तो कभी भी नदी में नहीं नहाना चाहिए। मतलब नहाते वक्त, मतलब सॉरी, मतलब उस वक्त यूरिनेट नहीं करना चाहिए। तो वो चीज क्या होता है कि जल को दूषित करता ही है, और एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से चंद्रमा खराब होता है तो फिर चीजें और खराब हो जाती हैं। लेकिन यह है कि ऐसे नॉर्मली जब नहाते हैं तो उस केस में इस चीज का ख्याल रखना होता है, क्योंकि नहाने में भी कई बार प्रेशर आ ही जाता है यूरिन का। तो उस वक्त ख्याल रखना चाहिए कि अगर आप नदी में नहा रहे हो, अदरवाइज बाथरूम के लिए तो बेटर होता है, बहुत अच्छी जगह होती है।
क्यों, नदी में नहाने से क्या होता है?
नदी में नहाते वक्त, क्योंकि नॉर्मली जब भी कोई इंसान नहाता है तो नहाते वक्त क्या होता है कि यूरिन का भी प्रेशर आता है। तो लोग क्या करते हैं कि जिसमें नहा रहे हैं, चाहे गंगा नदी हो चाहे जो नदी हो, फिर वहीं यूरिनेट भी कर देते हैं। तो यूरिनेट नहीं करना चाहिए ना, तो पूरा वो गंदा हो जाता है सिस्टम। तो एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से भी खराब होता है, ऐसे नॉर्मल साइंस के हिसाब से भी समझेंगे तो भी
जी जी।
और मैम वो प्रज्ञा अपराध भी है ना वो तो।
खराब होगा। हाँ, वो बहुत बड़ा प्रज्ञा अपराध होता है बहुत। और नॉर्मली ये चीज होता है, इसीलिए हमेशा उसके पास देखिए, अब गवर्नमेंट क्या करती है, बना रही है सारे शौचालय वगैरह हो जाइए, लेकिन लोग तब पर भी इस चीजों को फॉलो नहीं करते हैं। और अवगाहन वगैरह तो इसमें बढ़िया काम करता ही है, उसके थ्रू भी निकल जाती हैं कई बार चीजें। जी सर। और ज्वर की हिस्ट्री जरूर देखनी चाहिए ऐसे केसेस में, KIDNEY STONE वगैरह के केसेस में। और अग्निमांद वगैरह के पेशेंट्स रहते हैं अधिकतर, और KIDNEY STONE वाले जो मैंने पेशेंट्स देखे हैं, जिन लोगों का मुझे समझ में आया, उन सबके साथ कब्ज की भी तकलीफ रही, मतलब अपान वायु का उनका अच्छा खासा रहा है प्रॉब्लम।
जी,
जी सर, जी सर, thank you sir.
बहुत अच्छा बताया आपने। तो अभी हम सेशन बंद करते हैं, टाइम हो गया है, अब हम एट फिफ्टीन पे मिलेंगे। Thank you, प्रणाम सभी लोगों को, फिर मिलते हैं, thank you.
Thank you sir.
प्रणाम सर।